ये कितने? 22 जनवरी को राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर अयोध्या में तैयारियाँ जो हैं वो लगभग पूरी हो चुकी हैं। पूरे देश में हर्षोल्लास का माहौल बना हुआ है और जगह-जगह इसको लेकर कार्यक्रम चल रहे हैं। राम मंदिर का हूबहू थ्री मॉडल जो है वो बनाया है और आप देख सकते हैं किस तरीके से मंदिर को तैयार किया गया है। लाइट्स भी इसमें लगाई गई हैं, कुछ बिना लाइट्स के हैं, छोटे से लेके बड़े मॉडल भी तैयार किए गए। इस वक्त मैं दिल्ली में मौजूद हूं, जहां पर एक कंपनी है जिसने ये मॉडल जो है वो तैयार किया है और किस तरीके से ये मॉडल जो है वो राम मंदिर यानी कि 22 जनवरी को जिस तरीके से प्राण प्रतिष्ठा जो होगी उसको लेकर ये तैयारियां चल रही हैं। और ये मंदिर जो है वो बहुत ज़्यादा इस वक्त डिमांड में चल रहा है, क्योंकि लोग जो हैं उसी दिन अपने घर में भी इस मंदिर को लगाना चाहते हैं। जिन्होंने इस मॉडल को तैयार किया है विजयपाल जी, वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से इस मॉडल को तैयार किया है। सर बताइए इस मॉडल के बारे में। राम मंदिर बिल्कुल हूबहू उसी तरीके से दिख रहा है, क्या सोच थी इसके पीछे, किस तरीके से तैयार किया?
जय श्री राम। जैसा कि हम लोगों ने सोचा कि 22 जनवरी के कार्यक्रम में अधिकतर लोग अयोध्या नहीं जा सकते हैं, तो हमने श्री राम को हर घर पहुंचाने का संकल्प लिया और इसका एक ये थ्री मॉडल तैयार किया गया है जो एमडीएफ बोर्ड में बनाया गया है और कॉस्ट वाइज भी बहुत चीप है और कैरिंग अपना सजाने के लिए बहुत अच्छा आइटम है। आज तक हम लोग सब ताजमहल और बाकी मॉन्यूमेंट्स को गिफ्टिंग करते आए हैं, तो अब हम चाहते हैं कि श्री राम हर घर पहुँचे, श्री राम जी का मंदिर हर घर पहुँचे, तो इस सोच के साथ हमने इसको बनाने का प्रयास किया है।
क्या इसको पूरी तरीके से हाथ से बनाया गया है, भारत में बनाया गया है, क्या है?
ये मॉडल पहले सीएनसी मशीनों द्वारा एमडीएफ बोर्ड की कटिंग करी जाती है, थ्री कटिंग करी जाती है, उसके बाद इसको हाथ से असेंबल किया जाता है। इस काम में हमने महिलाओं को भी बहुत बड़ा रोज़गार दिया है। महिलाएँ इसको अपने घर में बैठ के कर रही हैं, जो असेंबलिंग का काम है वो महिलाएँ अपने घर में बैठ के कर रही हैं और ये पूरी तरह से देसी सोच का made in make in India मामला है।
मेक इन इंडिया, जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी ने नारा दिया था मेक इन इंडिया को, उसको बढ़ावा देने के लिए ये आपने बनाया है।
बिल्कुल, ये जितने कारीगर हैं इसमें महिलाओं से लेकर या थ्री डी प्रिंट आर्टिस्ट से लेकर सब देसी हैं।
देसी हैं, बिल्कुल अच्छी बात कही। लेकिन अब ये थोड़ा सा जानकारी दीजिए, 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में होने वाली राम मंदिर को लेके अभी फिलहाल किस तरीके से डिमांड आ रही है?
सो इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है। आज की डेट में हर आदमी चाहता है कि मेरे घर में श्री राम का एक प्रतीक चिन्ह हो, तो इस मंदिर का ऑर्डर्स हमारे पास साल भर के लिए ऑलरेडी बुकड हैं और जितने भी धार्मिक स्थल हैं वहाँ से भी लगातार ऑर्डर आ रहे हैं, तो डिमांड वाइज ये बहुत ज़्यादा है इस समय।
सबसे छोटा मॉडल है सर, इस मॉडल के बारे में कितना, क्या साइज है इस मॉडल का?
सर ये मॉडल चार इंच में बना हुआ है, चार इंच हाइट है इसकी और चार इंच ही लंबाई है। इस मॉडल में हमने कोशिश करी है कि ज़्यादा से ज़्यादा नक्काशी की डाली जा सके। इस मॉडल को बहुत कम कीमत पे और बहुत बड़े अपना गिफ्टिंग पर्पस पे यूज़ किया जा रहा है।
ये इसका क्या साइज बताया है?
ये चार इंच का मॉडल है। इसके बाद अपना ये छः इंच का एक मॉडल है।
चार इंच का है।
इसी तरह से हर बार दो दो इंच बड़ा बढ़ा के ये आठ इंच है, ये ये छः आठ इंच है, ये भी आठ इंच में एक दूसरा मॉडल है, ये बारह इंच है। बारह इंच तक के मॉडल हमारे पास अब उपलब्ध हैं।
तो ये मॉडल आपने कहीं से मंगाया था क्या? राम मंदिर से कैसे इसको सोचा आपने?
नहीं, हमारे जो इंजीनियर हैं उन्होंने इसको राम मंदिर का जो थ्री मॉडल देख के उसको डेवलप किया है। ये पहले थ्री में ड्राइंग हुआ बना था, फिर इसके बाद इसकी लेज़र कटिंग की गई है।
तो आपने देखा किस तरीके से, आप देखिए मेरे पीछे जो है वो अलग-अलग डिज़ाइन, डिज़ाइन जो है थ्री डी मॉडल वो लगभग सेम ही है और अलग-अलग साइज़ के यहाँ पर ये जो राम मंदिर के थ्री डी मॉडल हैं वो यहाँ पर रखे हुए हैं। और आस्था से जुड़ा हुआ विषय है, 22 तारीख को राम मंदिर को लेके जिस तरीके से तैयारियाँ सारी जो चल रही हैं और तैयारियाँ लगभग पूरी भी हो चुकी हैं और उसी को लेकर पूरे देश में हर्षोल्लास का माहौल बना हुआ है। लोगों के मन में भी एक आस्था का विषय है ये, और जो लोग अयोध्या नहीं पहुंच पा रहे हैं वो इस मंदिर को खरीद कर वो अपने घर में लगाना चाहते हैं ताकि 22 तारीख को अयोध्या में जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा जो है वो वहाँ पर होगी तो लोग उसी को लेकर घर में भी अपने पूजा का जो कार्यक्रम होता है वो उसको अपने घर पर कर सकें। कैमरा पर्सन चंदन के साथ दिल्ली से हृदय यादव, न्यूज़ पॉइंट।